हेलो दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं मटर के छोले जो कि बहुत ही आसानी से और बहुत ही यमी बनता है, बहुत ही आराम से हम बनाते हैं। इसे कुकर में इसे बनाने का कोई भी झंझट नहीं है, कोई भी टाइम नहीं लगता है इसे बनाने के लिए। तो इसे हम बहुत ही यम्मी कुकर में ही बनाए हैं। तो इसकी रेसिपी आपके साथ शेयर करते हैं। तो चलिए कैसे बनाए हैं दिखाते हैं आपको। इसके लिए हमने मटर लिया था, ढाई सौ ग्राम मटर को हमने जो है रात को ही फुला कर रख दिया था। ये देखिए बहुत ही अच्छे से फूल चुका था। उसके बाद टमाटर धनिया को काट लिया था बारीक। उसके बाद जीरा मरीच लहसुन का, का काली मिर्च को हमने आधी लहसुन मिर्चा का पेस्ट बना लिया था। उसके बाद कुकर रखकर उसे, उसमें हमने सरसों का तेल डालकर ये जीरा जो है, साबुत जीरा को डालकर उसमें कड़कने के लिए छोड़ दिया। उसके बाद दो तेज़पत्ता भी ऐड कर दिया। उसके बाद हमने यहाँ पे ऐड कर दिया है लेस प्याज। प्याज को ऐड करने के बाद जिसे हम अच्छे से पका लेंगे, थोड़ी देर भून लेंगे, जिससे हमारी प्याज जो है गोल्डन ब्राउन हो जाएगी। जब हमारी प्याज गोल्डन ब्राउन हो जाएगी, इसके लिए हमें दो तीन मिनट तक इसे फ्राई करना है मीडियम फ्लेम में। ये देखिए हमारी मीडियम फ्लेम में जो है प्याज भून चुकी है तो इसमें हम ऐड कर देंगे अपनी पेस्ट, जो कि आधी लहसुन मिर्चा और हमने जीरा और काली मिर्च से बनाया था। तो इसे डालकर इसे हम थोड़ी देर भून लेंगे। इसे मीडियम फ्लेम में ही भूनेंगे, जिससे कि हमारी मसाला जो है बहुत ही अच्छे से भून जाएगी और हमारी छोले की टेस्ट जो है बहुत ही अच्छी आएगी। अब इसमें हम ऐड कर देंगे कटा हुआ टमाटर। और इसे भी थोड़ी देर हम चला लेंगे। ये देखिए कितनी अच्छे से पक रही है। उसके बाद हम ऐड कर रहे हैं नमक स्वाद अनुसार नमक डाल दे रहे हैं। उसके बाद एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच हम यहाँ पे मिर्च जो है, मिर्च पाउडर डालेंगे। मिर्च पाउडर डालकर इसे हम अच्छे तरह से पका लेंगे। थोड़ी देर चलाने के बाद इसमें ऐड कर देंगे अपना मटर। और मटर को डालकर भी हम इसमें अच्छे से क्या करेंगे, थोड़ी देर भून लेंगे। दो चार मिनट तक हम मटर के साथ में मसाले को भूनेंगे, जिससे कि जो है मसाला और भी अच्छे से पक जाएगी, भुन जाएगी। ये देखिए मसाला जो है और अच्छे से भुन चुकी है, बहुत अच्छे से भुन चुकी है। अब इसमें हम ऐड कर देंगे पानी। थोड़ा सा पानी डालकर जो है हम इसे थोड़ी और चला देंगे, जिससे कि जो है मसाले के कच्चापन जो भी थोड़ा बहुत बच जाता है ना वो निकल जाएगा। उसके बाद हम और आ, मटर के डूबने से ज़्यादा जो है हम पानी डाल देंगे। यहाँ में दो से तीन गिलास हमने पानी डाला हुआ है और डालकर इस तरह से चला देंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे मीट मसाला। आप चाहे तो गरम मसाला भी डाल सकते हैं। यहाँ पे हमने मीट मसाला डाला है। मीट मसाला डालकर इसे हम कुकर के लीड को लगाकर इसे तीन चार सीटी लगा देंगे। और इसमें हमने काटिक बारीक, कटा हुआ बारीक ये जो धनिया है उसे भी हमने डाल दिया, डालकर इसे बंद कर देंगे। लिड को लगाकर हम तीन से चार व्हिसल लगा दिए हैं। ये देखिए, तीन से चार व्हिसल के बाद हमारी जो है मटर अच्छे से पक चुकी है, बहुत ही अच्छे से पका है। हम ज़्यादा मटर को नहीं पकाएँगे, नहीं तो वो गल जाएगी। अब इसे प्लेटिंग कर रही है। ये देखिए, देखने में कितनी स्वादिष्ट दिख रही है हमारी मटर के छोले। बहुत ही यमी लगता है इसे बनाने में। इसे बनाने में बहुत ही कम समय में हम इसे बना लिए हैं। और इसके ऊपर हमने कटा हुआ धनिया डाल दे रहे जिससे देखने में बहुत ही अच्छा लगेगा। देखिए, बहुत ही यमी बनता है। आप इस तरह से आप बनाकर देखिए, आपका टाइम भी बहुत बचेगा। ये पूरी और छोले के साथ में ये मिर्च, प्याज बहुत ही अच्छा लगता है। Thank you.